अपना दल यसके यूबा जीला अध्यक्ष प्रिंस बड़मा को मिली जान से मारने की धमकी प्रीत ने लगाई पीपरपूर थाने में जान माल की रक्षा की गुहा अमेटि जीले की ब्लाउक भादर अंतर गठाना पीपरपूर की है जहां अपना दल यसके यूबा जीला अध्यक्ष प्रिंस बड़मा को जान से मारने की धमकी मिली है पिरित का आरोप है कि सुबह के समय पिरित बर्नबाल बीज भंडार दुरगापूर बाजार लमुआ रोड पे खरा था तबी गाउं के तेज बहादूर बर्मा पुतर मोती लाल बर्मा जो की परधान पती है पिरित को कहने लगे कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई सफाई के सम्मन में सिकायत करने की पीरित को मा बहन की भगदी भगदी गाली देने लगे और कहने लगे कि तुम मेरी चुनव में मेरा बहुत सारे बोट कराब किये हो मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ूँगा चोड़ा पर दोरा-दोरा करमा होंगा और तुम्हारे समर्थक को भी नहीं चोड़ूँगा जिससे ये नजीर बने कि तेज बहदूर बर्मा का विरोध करने की कोई ही मतना कर सके पीरित प्रिंस वर्मा हल में ही जो चुनाव संपन हुआ उससे उसकी पतनी अन्मु पटेल वाड नमर 32 की जिला पंचायत सदस की परत्यासी थी जो दूसरे अस्थान पर थी पीरित की तहरीर पर मामले को संज्यान में लेकर पीपरपूर्ट पुलिस ने तेज बहादूर बर्मा के उपर आईपीसी की धारा 504 वा 506 के तहट मुकदमा पंजी कृत कर पीरित को जान माल की रक्षा का भरोसा दिया है अमेठी सेव में इस कुमार सरमा की रिपोर्ट परधान पती टेज बहादूर बर्मा आते हैं और कहते हैं कि आपकी हिम्मत कैसे हुई कि साफ शपाई के मुद्ध पर आप बात करो और साथी साथ इनों ने भद्धी भद्धी गालियां देने लगे और इनों ने ये बोला कि आपने पंचाय चुनाओं में मेरा काफी ओर खराब किया है आपने मेरा सपोर्ट नहीं किया और इनों ने मुझे जो है जान से मारने की धमकी दी कहा कि मैं आपको बोली मार दूंग तुम अपना दल के बहुत बड़े नेता बनते हो, हम तुम्हें बताते हैं, क्योंकि मैंने जिला पंचत चुनाओ जो अभी जो है पून किया गया है, उसमें जो है वाड नंबर 32 का जो मेरी पत्नी है अनुपटेल जो जेता रही है, उससे भी ये हमारे जो है राजनेतिक प् प्रकार के प्रकारण इनों किया था लेकिन मैंने चुनाओ के दवरान तथ्यों को नजर अंदाज कर दिया इसकी सिकायत आपने की कहीं पे तो कल जो है मैं थाना पीपर पूर में जो थाना अध्यच्छें स्री रतन सिंग जी उनके समझ मैंने तहरीर दिया कि मुझे जो है तेज भादूर बर्मा निवासी दुर्गपुर से जान का खत्रा है ये मेरी हक्त्या कर योम करवा सकते हैं और इनोंने मुझे जो है गाली दी है और फुले आम इनोंने जो है दिन नहाडे जान से मारने की धमकी दी पुलिस की कारवाई से आप संतुष्ट हैं अब पुलिस की कारवाई से मैं संतुष्ट हूँ क्योंकि मैंने कल जो तहरीर दी उसके आधार पर श्री रतम सिंग्जी ने जो थाना द्यच है उन्होंने आईपीसी 504 और आईपीसी 506 में बुकत्मा पंजी के रिपकर आगे की कारवाई करने का पूर्ण आस्वासन दिया है और मुझे इस सरकार पर पूर्ण विश्वास है कि मुझे जो है नया जरूर मिलेगा